नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हुए हैं। मामला है ChatGPT जीपीटी को लेकर कि सरकार के नियंत्रण में होने वाला है ChatGPT. अब ChatGPT क्या है जिसको बिल्कुल जानकारी नहीं है, तो आज के सेशन में पूरी जानकारी ChatGPT के बारे में मिलने वाली है। और अक्सर भारत सरकार के ऊपर जो लगातार सवाल उठ रहे हैं, एक सेशन हमने आपके साथ पिछले दिनों साझा किया था कि मीडिया रैंकिंग के अंदर भारत और ज़्यादा नीचे खिसक कर पहुंच चुका है एक सौ बासठवें स्थान पर, तो क्या भारत के अंदर जो मीडिया वगैरह है उसको फ्रीली रहने की इजाज़त नहीं है? इस मामले को उससे भी जोड़ा जा सकता है। और कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनकी वजह से सरकार ChatGPT को अपने नियंत्रण में लाने वाली है, और ChatGPT के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं, क्या है ChatGPT, पूरी तरह से आज के सेशन में सब कुछ क्लियर होने वाला है। तो सबसे पहले देखते हैं न्यूज़ क्या है। न्यूज़ निकल कर आती है bad news for ChatGPT. ChatGPT के लिए साहब एक अच्छी खबर नहीं है, बुरी खबर है। IT minister reveals India's plan to regulate AI, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसका प्रयोग किया जाता है ChatGPT के अंदर, उसको रेगुलेट करने का प्लान बना रही है भारत की सरकार। आईटी मिनिस्टर कौन है हमारे, तो वो हैं अश्विनी वैष्णव साहब, जिनकी तरफ से ये जानकारी निकल कर आई। Laws to regulate ChatGPT, Bard and and others. अब बार्ड क्या है? ये बार्ड असल में गूगल के द्वारा ChatGPT को टक्कर देने के लिए एक कदम और आगे चलते हुए अपना एआई चैटबोट बनाया गया है, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। India for international framework to regulate AI platforms like ChatGPT. अब इंटरनेशनली क्या चल रहा है, दुनिया के तमाम देश ऐसे हैं जो कि रेगुलेट करना चाहते हैं ChatGPT को लेकर। Bharat artificial intelligence based AI based जो हमारा OpenAI के साथ ChatGPT और गूगल के बार्ड जैसे अन्य एआई प्लेटफॉर्म्स को रेगुलेट करने की योजना बना रहा, बना रहा है। असल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जब हम बात करते हैं तो जब मशीन के अंदर कोई मशीन, फॉर एग्जाम्पल आपका कंप्यूटर जो है वो इंसानों की तरह इंटेलिजेंस दिखाना जब शुरू करता है तो उसी को बोला जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये जो चैट बॉट, अब हमें टर्म समझना होगा कि ये चैट बॉट क्या होता है। चैट बॉट की भी कहानी हम समझेंगे। हाल ही में टाइम्स ऑफ इंडिया को इंटरव्यू दिया था केंद्रीय मंत्री साहब ने, जब ChatGPT और बोर्ड के बारे, बोर्ड जैसे प्लेटफॉर्म के बारे में कॉपीराइट और एल्गोरिदम को लेकर चिंताएं सामने आती हैं। इसके साथ उन्होंने कहा पूरी दुनिया देख रही है कि एआई के लिए रेगुलेटरी सेटअप और फ्रेमवर्क क्या होना चाहिए। जी सेवन देशों के जो मंत्री हैं, डिजिटल मंत्री हैं, गंभीर रूप से चिंतित हैं। जी सेवन दुनिया की सबसे बड़ी जो सात अर्थव्यवस्थाएं हैं उनके संगठन ने भी एआई को लेकर चिंता जाहिर की है। भारत जी, जी सेवन का मेंबर हालांकि नहीं है, लेकिन भारत को as a guest member invite किया गया है, जो कि जापान के हिरोशिमा में होने वाला है इसका सम्मेलन उसके अंदर। तो जी सेवन देशों के साथ मिलकर काम करना चाहता है भारत, क्योंकि वो भी इससे गंभीर रूप से चिंतित हैं। इसीलिए यह किसी एक देश का मुद्दा नहीं है, यह वैश्विक मुद्दा है जिसे अंतर्राष्ट्रीय नज़रिए से देखा जाना चाहिए। एआई प्लेटफॉर्म के बढ़ते प्रभाव को विभिन्न देश देख रहे हैं। भारत में एआई से रिलेटेड कानून अन्य समान विचारधारा वाले देशों के साथ मिलकर तैयार किया जाएगा। मतलब कुल मिलाकर जो जी सेवन कंट्रीज हैं उनके साथ हम चलने वाले हैं। G seven digital ministers agree to pursue responsible AI as ChatGPT booms. जैसे जैसे ChatGPT की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है, जी सेवन के जो डिजिटल मिनिस्टर्स हैं उनकी मुलाकात होती है 30 अप्रैल 2023 को और चिंता जाहिर की जाती है। ChatGPT की बात करेंगे उससे पहले समझते हैं कि ये चैट बोट क्या होता है। चैट बोट जो है उसी से मिलता जुलता शब्द होना है ChatGPT. असल में आपने यदि कभी गौर किया हो, आपके फॉर एग्जांपल आप व्हाट्सएप पर आजकल तमाम चीज़ों से जुड़े हुए हैं। फॉर एग्जांपल यदि आप भारत गैस नाम का एक सिलेंडर बुक कराते हैं या अन्य किसी कंपनी का सिलेंडर बुक कराते हैं तो आपको उनका एक व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ होता है। व्हाट्सएप नंबर के अंदर आप लिखकर भेजते हैं हाई, ऑटोमेटिकली उधर से जवाब आ जाता है। अब कोई व्यक्ति उधर नहीं बैठा हुआ है व्हाट्सएप पर, लेकिन फिर भी तुरंत जवाब आ जाता है आपके हाई का हाई, उनकी तरफ से जवाब आता है। फिर आपसे कहा जाता है कि आपको यदि बुकिंग करनी है तो एक नंबर दबाइए या दो नंबर दबाइए, इस प्रकार से आपको निर्देश दिए जाते हैं। और जब आप उस निर्देश का पालन करते हैं फिर उधर से ऑटोमेटिकली चैट आपके फ़ोन पर आती है। तो इसी को बोला जाता है चैट बॉट्स, जो कि फिलहाल में बहुत ज़्यादा कारगर हो रहे हैं। चैट बॉट्स जो है हमने लगातार देखे हैं। अब ये चैट बॉट जो है इसी से आया है ChatGPT. अब ChatGPT क्या है, तो इसी प्रकार का एक चैटिंग सिस्टम है। चैटिंग क्या है, दो लोग यदि आप किसी से बात करते हैं फ़ोन पर या किसी अन्य ऐप के माध्यम से तो वो है चैट। अब चैट को ही बदल दिया गया है ChatGPT के माध्यम से। अब होता इसके अंदर ये है कि मशीन के अंदर पहले से ही डाटा फीड कर दिया जाता है। जब डाटा फीड कर दिया जाता है कि कोई यूज़र यदि आपसे ये प्रश्न पूछता है तो इसका ये जवाब ऑटोमेटिकली मशीन के द्वारा दिया जाता है। यही सिस्टम होता है चैटबॉट का और इसी प्रकार से ChatGPT भी काम करता है। ChatGPT क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई पर काम करने वाली कंपनी है OpenAI, इसने इसको बनाया है, एक नया चैटबॉट बनाया है। तो और कुछ नहीं है, ये जो है एक चैटबॉट है, इसके अंदर चैटिंग की तरह ही होता है, बस जवाब जो है वो आपको मशीन से मिलने शुरू होते हैं। चैटबॉट यानी मशीन से चैट करना, लेकिन इसमें आपको इंसान से बात करने जैसी फीलिंग आती है। इसका नाम है ChatGPT यानी कि generative pretend transfer, chat generative pretend transformer, ये है इसकी फुल फॉर्म जीपीटी की, जनरेटिव प्रिटेंड ट्रांसफॉर्मर। यह एक कंजर्वेशनल एआई है, एक ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसके साथ आप इंसानों की तरह बातचीत कर सकते हैं, यानी आप उससे कुछ भी पूछोगे तो वह आपको इंसानों की तरह डिटेल में लिखकर उसका जवाब देगा। यह काफ़ी एक्यूरेट होता है, लगभग एक्यूरेसी के साथ ही जवाब देता है। इसे 30 नवंबर 2022 को लॉन्च किया गया था। OpenAI उन सब कई कंपनियों, लैब्स और इंडिपेंडेंट रिसर्चर में शामिल है जो ज़्यादा मॉडर्न चैटबॉट बनाने पर काम कर रहे हैं। ये सिरी या फिर अलेक्सा जैसे डिजिटल असिस्टेंट की तरह काम करेंगे, लोगों की बात को अच्छी तरह से समझ सकेंगे। जैसे कि आप देखते हैं गूगल का भी अपना है, ओके गूगल जब आप बोलते हैं तो गूगल उधर से जवाब दे देता है। इसी तरह से आईओएस की जब आप बात करते हैं तो आपको उसमें सीरी नाम का मिलता है। इसी प्रकार से तमाम जो आपको देखने को मिलते हैं, अमेजन के भी आते हैं, तमाम हैं, अलेक्सा वलेक्सा, वो सब उसी प्रकार से ये काम करने की तैयारी कर रहे हैं। ज़्यादा काम ये निपटा सकेंगे। यूजर्स को भरोसा है कि नए चैटबॉट गूगल या फिर बिंग जैसे इंटरनेट सर्च इंजन की जगह ले सकते हैं। अब सबसे खतरनाक बात गूगल के लिए यही है कि लोग जो हैं गूगल से जब कोई चीज़ पूछते हैं तो गूगल तरह-तरह की तमाम वेबसाइट्स जो है वो दिखा देता है। लेकिन यदि आप ChatGPT से कोई बात पूछते हैं तो आप जो भी सवाल पूछते हैं उसका सटीक आंसर ChatGPT के द्वारा लिखित रूप में आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो कोई व्यक्ति जब टाइम अपना नहीं खर्च करना चाहेगा तो वो गूगल से हटकर ChatGPT की तरह चला जाएगा या फिर सर्च इंजन से हटकर ChatGPT, ChatGPT की तरह और ये जो है आकर्षित हो जाएगा। तो पाँच दिन में जब ये लॉन्च हुआ था तो इतनी धमाकेदार एंट्री मारी गई थी ChatGPT की कि पाँच दिन में ChatGPT के दस लाख से ज़्यादा यूज़र हो गए थे और इसी से गूगल काफ़ी हद तक चिंतित भी हो चुका था। ChatGPT पर आप किस तरह के सवाल पूछ सकते हैं? कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, यानी ईमेल लिखने से लेकर सीवी तक आप इससे बनवा सकते हैं। यदि आपको अपना बायोडाटा बनवाना है तो आप अपनी डिटेल्स इसको दीजिए, आपको ये बायोडाटा, बायोडाटा बनाकर दे देगा। आपको ऐसे लिखना है किसी सब्जेक्ट को लेकर, आपको यदि कोडिंग तक आपको नहीं आ रही है, किसी कोडिंग में आप अटक जा रहे हैं तो आप कोडिंग इससे पूछ सकते हैं, ये आपको सटीक जवाब बिल्कुल बिना घुमाए फिराए दे सकता है। इसकी ये काबिलियत है। रील या फिर अपनी वीडियो कैसे वायरल करना है, इसका भी जवाब ChatGPT देता है। वाइफ को क्या गिफ्ट दें, इस पर भी ChatGPT आपको सुझाव देता है। जैसे यदि किसी स्टूडेंट को डेमोक्रेसी पर निबंध लिखना होता है, जैसे कि आपको डेमोक्रेसी लोकतंत्र के ऊपर कोई निबंध लिखना है, तो आप ChatGPT पर टाइप करेंगे write an essay on democracy. इसके बाद आपके सामने पूरा का पूरा जो एसे है वो लिखा हुआ आ जाएगा। यदि आपको स्पेसिफाइड वर्ड लिमिट के अंदर चाहिए तो आप इसको बता दीजिए कि भैया ढाई सौ वर्ड का मुझे जो एसे लिख के दो, तो ढाई सौ वर्ड का सटीक एसे आपको लिख देगा। ChatGPT लंबे जवाब के बजाय छोटे और सटीक शब्दों की जानकारी देता है। ChatGPT फैक्ट पेश करता है, बिजनेस प्लान बनाता है, आपकी सीवी तैयार करता है और नए आइडियाज़ देता है। तो इतना भयंकर ये ऐप है, तो ये इसका जो कहते हैं कि इसका फेमस होना तय था। अब रसिया यूक्रेन वॉर जो है, यदि आप पूछते हैं इसके बारे में तो ये बोलता है I am sorry, मुझे इसकी जानकारी नहीं है, क्योंकि 2021 से पहले का दुनिया भर का डाटा लगभग 500 जीबी से ज़्यादा, साढ़े पाँच सौ जीबी से ज़्यादा का डाटा इसके अंदर पहले से ही फीड किया गया था। तो 2021 से पहले के डाटा के बारे में तो ये जानकारी दे देता है, जब इसके पास कोई नई इन्फॉर्मेशन नहीं होती है तो इस प्रकार का ये मैसेज देता है। तो 2021 से पहले का डाटा इसके पास मौजूद है और अब इसके अपडेशन का प्रक्रिया चल रही है। जो नया डाटा है इसके अंदर लगातार फीड किया जा रहा है। आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। What are Rahul Gandhi chances of Rahul Gandhi ji के प्रधानमंत्री बनने के क्या चांसेस हैं, आप इससे पूछेंगे तो ये उसका भी जवाब दे देगा। कुछ मिनटों में ही आपके सवालों का जवाब दे देता है। OpenAI ने अपनी वेबसाइट पर विस्तारपूर्वक इसकी जानकारी दी है। 570 जीबी से ज़्यादा डेटा इसके अंदर फीड किया गया है और 300 अरब शब्द इसके अंदर डाले गए हैं। यदि आप Chatbot से कुछ पूछते हैं तो पहले प्रिडिक्ट कर लेगा कि आपका आगे का अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है। यहाँ पर इसमें कई सारे इनपुट्स दिए गए हैं, मतलब पहले से ही काफ़ी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इसके अंदर बखूबी प्रयोग किया गया है। किसने बनाया है ChatGPT? तो सैम आल्टमैन ने ट्विटर के मालिक एलन मस्क के साथ मिलकर 2015 में independent research body OpenAI को बनाया था। जो कंपनी है जिसने बनाया है तो कंपनी का नाम रखा गया था OpenAI. Elon Musk, Tesla वगैरह के जो मालिक हैं एलन मस्क, दुनिया के सबसे अमीर आदमियों की लिस्ट में शामिल रहते हैं, वो भी शुरुआत में इसके अंदर जुड़े थे, लेकिन बाद में ये हट गए थे। उस वक्त एक ब्लॉग पोस्ट में कहा गया था कि डिजिटल इंटेलिजेंस को इस तरह से आगे बढ़ाएं जिससे मानवता को सबसे अधिक लाभ मिले। मस्क ने फरवरी 2018 में कंपनी के बोर्ड से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन डोनर ये बने रहे थे। 2019 में माइक्रोसॉफ्ट, जो कि विंडोज़ बनाती है कंपनी, माइक्रोसॉफ्ट ने OpenAI में एक अरब डॉलर यानी कि तिरासी हज़ार करोड़ रुपए का निवेश किया है। माइक्रोसॉफ्ट गूगल को टक्कर देने के लिए प्रयास किया था कि गूगल जो कि सर्च इंजन के तौर पर इतना पैसा कमाता है तो क्यों ना ये ChatGPT के अंदर निवेश कर लिया जाए, इसको खरीद लिया जाए। इसीलिए माइक्रोसॉफ्ट ने किया था इसका, इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट। क्या ChatGPT पर सवाल पूछने के लिए कोई पैसे लगते हैं? अभी तक कोई पैसे इसके अंदर नहीं लगते हैं, लेकिन आने वाले समय में कमाई करने के लिए ये बनाया गया है तो कमाई जो है वो की जाएगी, क्योंकि तमाम जो कंपनीज हैं वो इसका प्रयोग कर रही हैं और कंपनीज वगैरह से इन्होंने चार्ज करना फिलहाल शुरू कर दिया है। OpenAI to introduce ChatGPT apps for iOS, यानी कि यदि आप एप्पल का फ़ोन यूज़ करते हैं तो एक एप्लीकेशन ही आपके फ़ोन के लिए लॉन्च कर दी जाएगी और आप इसका प्रयोग आसानी से कर सकते हैं एप्लीकेशन के माध्यम से। अब तक बात हुई ChatGPT की। आपके मन में जरूर प्रश्न आएगा इससे गूगल तो जो है वो खत्म हो जाएगा, लेकिन गूगल ने तैयारी कर दी ChatGPT से भी एक कदम आगे की। नाम दिया गया है Bard AI. Bard artificial intelligence नाम का एआई लॉन्च किया गया है गूगल के द्वारा, क्योंकि गूगल जो है वो बना रहना चाहता है रेस के अंदर। अब जानते हैं थोड़ा सा बार्ड के बारे में। तो टेक कंपनी गूगल ने 10 मई 2023 को कैलिफोर्निया में हुए अपने सबसे बड़े इवेंट गूगल I ओ 2023, एक सेशन आपके साथ हमने अपने चैनल पर साझा किया था कि गूगल मैप्स के अंदर गूगल इमर्सिव व्यू फीचर आने वाला है, तो वो भी गूगल I ओ 2023 के अंदर ही फीचर लॉन्च किया गया था। और इसी के अंदर ए आई चैटबॉट जो होगा गूगल का, जिसको नाम दिया गया है बार्ड, इसको लॉन्च कर दिया गया है। बार्ड अब भारत सहित 180 देशों में अवेलेबल हो गया है। इससे पहले यह सिर्फ यूके और यूएस में अवेलेबल हुआ करता था। गूगल का ये चैटबॉट OpenAI के ChatGPT को कंपटीशन देगा। बार्ड को पहले सिर्फ टेक्स्ट के साथ लॉन्च किया गया था, मतलब यदि आप ChatGPT से कोई प्रश्न पूछते हैं तो आपको क्या इमेजेस दिखाई देंगी? नहीं दिखाई देंगी। क्या आपको कोई वीडियो दिखाई देगी? नहीं दिखाई देगी। लेकिन गूगल ने एक कदम आगे का काम कर दिया है। इसने जो है शुरुआत में तो इसको सिर्फ चैटिंग के लिए बनाया था कि टेक्स्ट में, कि टेक्स्ट के माध्यम से ही बात हो सकती है, लेकिन जो इसको बोला जा रहा है कि टक्कर देने के लिए बनाया गया है, तो इसके अंदर आपको इमेजेस वगैरह भी ड्रॉ करके ये दे सकता है। काफ़ी खास बात इसके अंदर ये जोड़ी गई है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कोई यूज़र मुंबई ट्रैवल कर रहा है और वो मुंबई में मुझे कहाँ यात्रा करनी चाहिए प्रॉम्प्ट का उपयोग करता है तो बार्ड अपने रिस्पॉन्स में टेक्स्ट के अनुरूप विजुअल्स को भी शामिल करेगा। इसके अंदर विजुअल भी शामिल कर दिए गए हैं, इसीलिए ChatGPT से एक कदम आगे इसको बोला जा रहा है। बार्ड पर कोडिंग सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। गूगल ने हाल ही में बार्ड को पाम टू में शिफ्ट किया है, जो ज़्यादा सक्षम और बड़ा लैंग्वेज मॉडल है। पाम टू पर शिफ्ट होने के बाद ये सारी की सारी जानकारी आप एक बार पढ़ लें। हालांकि आइडिया को इमेज में बदल सकेंगे, इमेज के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। ये इसके अंदर जो है एक नई नया फीचर जोड़ा गया है। एक्सपीरियंसिंग को बेहतर करने के लिए गूगल बार्ड को डॉक्स, ड्राइव, जीमेल, मैप्स और अन्य प्रोडक्ट के साथ इंटीग्रेट करेगा। यानी कि गूगल के पास अपने पहले से ही तमाम एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि गूगल मैप आप देखते हैं, जीमेल आप देखते हैं, गूगल डॉक्स देखते हैं, गूगल ड्राइव देखते हैं। तो इन सब के साथ मिलकर ये जो है अपना एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल का ही बनाने वाला है। डॉक्स, ड्राइव, जीमेल में भी आप बार्ड का इस्तेमाल कर सकेंगे। इसके अलावा एडोब फायरफ्लाई जैसी बाहरी पार्टनर्स के एक्सटेंशन के साथ, बाहरी पार्टनर्स के साथ भी बात चल रही है गूगल की, तो इसको एक अच्छा प्लेटफॉर्म बनाने वाले हैं। थोड़ा सा कंपैरिजन करके देखते हैं क्या अंतर है गूगल बार्ड और ChatGPT. पेरेंट कंपनी जो है इनकी, इसका नाम है OpenAI, ChatGPT की गूगल की है, बार्ड जो है उसकी है गूगल। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है सैन फ्रांसिस्को में ChatGPT का, कैलिफोर्निया में है गूगल बार्ड का। दोनों ही अमेरिकन कंपनियां हैं और अमेरिका ने एक नया ऐसा प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है जिसके पीछे फिलहाल पूरी दुनिया भाग रही है। डेली यूजर्स का नंबर क्या है तो तेरह million users daily ChatGPT का प्रयोग फिलहाल कर रहे हैं। फिलहाल इसका जीरो है क्योंकि ये लॉन्च हुआ है, लेकिन उम्मीद की जा रही है एक बिलियन रीच जो है इसकी हो जाएगी जब इसको पूरी तरह से लॉन्च किया जाएगा। एस्टिमेटेड रेवेन्यू जो है दो सौ मिलियन, इसका अभी अननोन है क्योंकि फिलहाल ये लॉन्च किया गया है। ChatGPT पर अपना अकाउंट आप कैसे बना सकते हैं, इसके लिए आपको सबसे पहले OpenAI डॉट कॉम पर जाना होगा। वेब ब्राउज़र है, वेब ब्राउज़र के ऊपर आपको जाना होगा OpenAI डॉट कॉम पर। इसके बाद एक पेज ओपन होगा, इसमें ऊपर की विंडो में ट्राई लिखा होगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद नया पेज खुलेगा, यहाँ पर आपको साइन अप करना होगा, यानी आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी, फिर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड क्रिएट होने के बाद आपको फिर से लॉगिन करना होगा। इसके बाद एक फ्लैश बोर्ड दिखाई देगा जिसमें ChatGPT लिखा हुआ होगा और बगल में न्यू चैट का ऑप्शन होगा। इसके बाद ChatGPT पर आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, आपको टेक्स्ट के अंदर ये जवाब मिल जाएगा। गूगल का जो नया Chatbot है उसको आप कैसे प्रयोग करेंगे, तो सबसे पहले आपको Bard dot Google dot com पर जाकर अपने गूगल अकाउंट में लॉगिन करना होगा। जो नया पेज ओपन होगा उसमें नीचे की तरफ दाएं कोने पर ट्राई मी ऑप्शन क्लिक करें। पेज के बॉटम में I agree पर क्लिक करके बोर्ड की प्राइवेसी पॉलिसी जो है उसको एक्सेप्ट करने के बाद बार्ड का आप प्रयोग कर सकते हैं। लाभ और हानि दोनों ही होते हैं जब भी कभी टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट होता है। जब भी टेक्नोलॉजी बढ़ती है उसके साथ खतरे भी आते हैं और उसके लाभ जो हैं वो भी होते हैं। थोड़ी सी चर्चा करते हैं कि क्या-क्या इसके लाभ हैं। तो Chatbot ग्राहक सेवा प्रदान करने के लिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, चौबीस घंटा जो है आप इसकी सहायता ले सकते हैं। यदि कोई भी व्यक्ति या कहें कोई कंपनी अपना जो कॉल सेंटर होता है वो चलाती है तो कॉल सेंटर जो है उसके अंदर कुछ लिमिटेशंस हो सकती हैं टाइम की, लेकिन ChatGPT की कोई लिमिटेशन नहीं है, 24 घंटे ये अवेलेबल हो सकता है। फ़ोन लाइनों को मुफ्त करते हैं, फ़ोन लाइन जो है वो उनका यूज़ करने की यूज़र को ज़रूरत नहीं रहती। लंबे समय तक समर्थन करने के लिए लोगों को काम करने की तुलना में बहुत खर्चीले, बहुत कम खर्चीले होते हैं। खर्चा जो है लोगों, यदि आप लोगों को अपॉइंट करते हैं अपने यहाँ पर तो खर्चा ज़्यादा होता है, लेकिन यदि एक मशीन या फिर कहें एक एप्लीकेशन ही पूरा काम कर रही है तो खर्चा जो है कम आएगा। लेकिन इससे एक खतरा भी है, लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगारी का सामना करना पड़ सकता है, लोगों को अपनी जॉब खोनी पड़ सकती है, क्योंकि जब मशीन काम करेगी लोगों का तो लोगों की आवश्यकता नहीं होगी। एआई और प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण का उपयोग करते हुए Chatbot, अब प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण क्या है? जैसे कि आपको रीजनल लैंग्वेज, इंडिया की लैंग्वेज है हिंदी, हिंदी लैंग्वेज है, लेकिन इसको एआई को बनाया गया है, ChatGPT को बनाया गया है पूरी तरह से इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। तो इसका ये एक फ़ायदा है कि इंग्लिश से यदि आप अपनी रीजनल लैंग्वेज के अंदर चाहते हैं जवाब, तो उसके अंदर भी जवाब देने में ये सक्षम होगा। कंपनियां भी Chatbot को काफ़ी पसंद करती हैं क्योंकि वे ग्राहकों के प्रश्नों, प्रतिक्रिया समय, संतुष्टि आदि के बारे में डेटा एकत्र कर सकती हैं। जैसे कि ChatGPT से जब आप कुछ भी पूछते हैं किसी कंपनी के बारे में, तो ChatGPT के द्वारा वो डेटा साथ में रख लिया जाता है अपने और उस कंपनी से शेयर किया जाता है। तो जो लगातार प्रश्न होते हैं कंपनी को वो फीडबैक मिलता रहता है और कंपनियाँ इससे अच्छा काम करने की ओर आगे बढ़ सकती हैं। अब इसकी हानियाँ क्या हैं, नुकसान क्या हैं? प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण के साथ जब बात आती है लैंग्वेज की प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग, लैंग्वेज प्रोसेसिंग, इंग्लिश से हिंदी के अंदर जब ट्रांसफ़र करेगा ये लैंग्वेज, तो कोई हिंदी का एक्सपर्ट व्यक्ति नहीं बैठा होगा इसको ट्रांसफ़र करने के लिए, क्योंकि मशीन के अंदर जो कुछ डाटा फीड है उसी के माध्यम से ट्रांसलेट कर दिया जाएगा। इससे जो अर्थ होता है उसका अनर्थ होने की संभावनाएं, संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता है कि जो मतलब उस बात का इंग्लिश में एग्जैक्टली है, जो बात किसी, किसी बात का जो अर्थ इंग्लिश में है उसका एग्जैक्ट अर्थ हिंदी में सेम निकल आए, इसकी गारंटी नहीं है। संभावनाएं कम रहती हैं। कई Chatbot उन प्रश्नों के दायरे भी में, में भी सीमित हैं जिनका वे जवाब देने में सक्षम हैं। Chatbot लागू करने और बनाए रखने के मामले में महंगे हो सकते हैं क्योंकि उन्हें लगातार अनुकूलित व अपडेट करना होगा। डेली हजारों घटनाएं घटती हैं और उन सभी को अपडेट करना होगा। ये एक चैलेंजिंग टास्क है। एआई में भावनाओं का समावेशन अभी चुनौतीपूर्ण है। इसके अंदर भावनात्मक कोई भी लगाव नहीं है। हालांकि एआई द्वारा अनैतिक और हेट स्पीच के खतरे बने हुए हैं, हेट स्पीच वगैरह हो सकती है। अब रेगुलेशन क्यों लगाना चाहती है सरकार इसके ऊपर? भारत सरकार ने क्यों कहा है कि हम इसको regulate करेंगे, नियंत्रित करेंगे? बड़ा प्रश्न है और इस प्रश्न का जवाब सीधे-सीधे बात करते हैं। सबसे पहले बात आती है मिस इन्फॉर्मेशन की, कि ये प्रदान कर सकता है मिस इन्फॉर्मेशन। भैया जब तुम काम करोगे, लोगों को जवाब दोगे, तो वो जवाब सटीक है आपका या नहीं है, जानकारी सही है या नहीं है, इसकी इसकी जवाबदेही कौन तय करेगा? सरकार जो है इस वजह से पहला कारण है कि अपने नियंत्रण में इसको लाना चाहती है। कई देशों का मानना है कि ChatGPT की मदद से झूठ फैलाया जा सकता है, साथ ही निजी व संवेदनशील जानकारी भी लीक हो सकती है। इस चैटबॉट पर बैन लगाने वाले सभी देशों की लिस्ट में अब इटली भी शामिल हो चुका है। इटली ने ChatGPT पर अपने देश के अंदर प्रतिबंध लगा दिया था। थोड़ी सी जानकारी लेते हैं, क्या था मामला कि ChatGPT कर रहा था लोगों की जासूसी, जासूसी करने का आरोप जो है लगा था ChatGPT पर। इसके चलते इटली ने पूरी तरह से इसको बंद ही कर दिया था। एक जांच में सामने आया था कि इटली के यूजर्स चैटबॉट के साथ किए गए एक दूसरे के कन्वर्सेशंस देख सकते हैं। आपने ChatGPT से क्या प्रश्न पूछा, कोई तीसरा व्यक्ति यदि ये देख ले तो इससे आपकी प्राइवेसी का बहुत बड़ा ब्रीच इसको माना जाता है और इटली ने माना गया, माना भी था। ChatGPT bug leaked users conversation history, conversation history जो थी वो लीक कर दी गई थी एक बग के द्वारा। ChatGPT bug accidentally revealed users chat history, क्या क्या चैट की गई है वो सब कुछ रिवील इसके द्वारा कर दिया गया था। ऐसी घटना आई थी और ChatGPT को खुद आना पड़ा था आगे और माफ़ी मांगनी पड़ी थी और समझाना पड़ा था लोगों को कि ये एक गलती हो गई थी। इटली ने OpenAI पर प्रतिबंध लगा दिया था। इटली के डाटा प्रोडक्शन वॉचडॉग है, निगरानी रखने वाली संस्था है गारंटी, इसने अपनी जांच के बाद OpenAI से इटली के यूजर्स का डाटा प्रोसेस ना करने को कहा था। साथ ही सामने आई परेशानी को अगले 20 दिनों के अंदर फिक्स करने के लिए कहा था और ऐसा ना करने की स्थिति में OpenAI को 2.17 करोड़ डॉलर, करीब 177 करोड़ रुपए या फिर सालाना कमाई के 4% जुर्माने के तौर पर भरने की भी बात की गई थी। हालांकि जो प्रतिबंध था उसको हटा लिया गया था। Italy lifts ban on ChatGPT after data privacy improvements. जब डाटा की प्राइवेसी इंप्रूव हो गई थी उसके बाद इसको लगा दिया गया था फिर से। किन किन देशों ने ChatGPT को पूरी तरह से प्रतिबंधित कर रखा है? इन देशों में प्रतिबंधित है ChatGPT प्लेटफॉर्म। जिन देशों में ChatGPT को बैन किया गया है उनकी लिस्ट में रूस, ईरान, नॉर्थ कोरिया, क्यूबा और सीरिया शामिल हैं। चीन को डर है कि अमेरिका अपने ChatGPT जैसे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल झूठ फैलाने और उसके नागरिकों को प्रभावित करने के लिए कर सकता है। रूस का भी यही मानना है कि जनरेटिव एआई जो है प्लेटफॉर्म्स का गलत इस्तेमाल संभव है और वह पश्चिमी देशों से टकराव की स्थिति नहीं पैदा होने देना चाहते हैं। ईरान, नॉर्थ कोरिया, क्यूबा और सीरिया में पहले से ही इंटरनेट पर सेंसरशिप है और ChatGPT पर बैन का हिस्सा है। चीन ने एक अलग लेवल का काम कर दिया है। चीन ने क्या काम कर दिया है, जैसे कि चीन की आदत है, चीन जो है दुनिया के अंदर, अपने देश के अंदर दुनिया की कोई चीज़ नहीं चलने देता। फॉर एग्जाम्पल, यदि आप फेसबुक देखते हैं चाइना के अंदर नहीं चलता, यदि आप देखते हैं गूगल चाइना के अंदर नहीं चलता, यदि आप देखते हैं अन्य कोई चीज़ जैसे कि यूट्यूब आप देखते हैं तो यूट्यूब चाइना के अंदर नहीं चलता। इनकी जगह चीन ने अपने सारे के सारे सॉफ्टवेयर अपने अलग बना रखे हैं, इनको सबको कॉपी पेस्ट कर रखा है और अपने यूजर्स को अपने बनाए हुए सॉफ्टवेयर ही यूज़ करने देता है। तो जो ChatGPT जब आया तो टोंगी काइवेन नाम से इसको चीन ने अपने देश के अंदर बनाकर खड़ा कर दिया कि हमारे देश के यूज़र जो है वो ChatGPT यूज़ नहीं करेंगे, ये टोंगी काइवेन नाम का जो ऐप है इसको यूज़ करेंगे। मतलब चीन अपने लोगों को दे रहा है चीज़ें, लेकिन पश्चिमी जगत के साथ कोई कांटेक्ट नहीं देखना चाहता। अगला जो दुष्परिणाम सामने आया है वो है बच्चों को लेकर ChatGPT का। बच्चे जो हैं नकल मारना सीख रहे हैं ChatGPT से। होमवर्क देता है टीचर और बच्चे घर आते हैं, खुद कोई मेहनत ना करके ChatGPT पर प्रश्न पूछते हैं, ChatGPT जवाब देता है, कॉपी में उसको लिख कर सीधे जाते हैं और बच्चों के मस्तिष्क में जो ज्ञान है वो बिल्कुल नहीं आ पाता है। ये दुष्परिणाम सामने आ रहे हैं। क्या है मामला पूरा, तो इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। तो आप न्यूज़ देखते हैं, American student cheat on test using ChatGPT. Cheating कर रही है, नकल चल कर दी ChatGPT का यूज़ करने के बाद। Student does major blunder while cheating on test. तमाम न्यूज़ आप देख सकते हैं कि ChatGPT का प्रयोग स्टूडेंट्स के द्वारा चीटिंग में किया जा रहा है। इसी के चलते भारत का जो सीबीएसई है, central board of secondary education, इसने ChatGPT के विरोध में कहा है कि बिल्कुल स्कूलों के अंदर ChatGPT का प्रयोग ना किया जाए, बोर्ड एग्जाम के ड्यूरिंग ChatGPT का किसी प्रकार से बिल्कुल प्रयोग ना किया जाए। बात करते हैं थोड़ी सी कि भारत क्या कर तैयारी कर रहा है। जब भारत इसको नियंत्रण नियंत्रित करेगा तो नियंत्रित करने के बाद क्या ChatGPT अपनी सेवाएं भारत में देने के लिए तैयार होगा? यदि तैयार नहीं भी होता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि हमारे जो आईटी मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव साहब, इन्होंने कहा है, बयान दिया है, India to launch its own ChatGPT. हम अपना खुद का ChatGPT का एक राइवल कह सकते हैं या फिर इसको रिप्लेस करने वाला एक एप्लीकेशन या फिर एक सॉफ्टवेयर खुद डेवलप करने वाले हैं और जल्दी ही इसको डेवलप करने के बाद अपने यूज़र्स के लिए दे दिया जाएगा। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से पसंद आया हो, समझ में आया हो। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।